कोलेस्ट्रॉल जो कि हमारी बॉडी में एक वैक्सी मटेरियल होता है, उसका नॉर्मल लेवल में होना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि ये हमारी बॉडी की सेल्स को हेल्दी रखने में बहुत ज़्यादा हेल्प करती है। नॉर्मली इसका जो नॉर्मल लेवल होता है वो 200 हंड्रेड mg पर डीएल से कम होना चाहिए नॉर्मल ह्यूमंस में। बट जब इसकी मात्रा बढ़ने लगती है तो ये जो ब्लड होता है वो हमारे सेल्स में डिपॉजिट होने लगता है और कहीं ना कहीं हार्ट रिलेटेड प्रॉब्लम्स को करने लगता है। इसलिए अपने हार्ट को हेल्दी रखने के लिए हमारे बॉडी में कोलेस्ट्रॉल का लेवल नॉर्मल होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि अगर आपको कोलेस्ट्रॉल नॉर्मल नहीं होगा तो आपको कार्डियक अरेस्ट या हार्ट डिजीजेस जैसी प्रॉब्लम्स होना आम बात है। तो आखिर आप कोलेस्ट्रॉल को कम कैसे कर सकते हैं? सिंपल हेल्दी लाइफस्टाइल को अचीव कर सकते हैं और हेल्दी डाइट प्लान से आप अपने कोलेस्ट्रॉल को नॉर्मल लेवल में रख सकते हैं। कोलेस्ट्रॉल एक ऐसी प्रॉब्लम है जो कि दिन पर दिन बहुत ही ज़्यादा फैलती जा रही है और ये कहीं ना कहीं मौत की जिम्मेदार होती है। तो अपनी लाइफस्टाइल और डाइट को चेंज करके अपने इस कोलेस्ट्रॉल लेवल को नॉर्मल कर सकते हैं। तो आज अपनी इस वीडियो में मैं आप लोगों को सिंपल एक किचन इंग्रेडिएंट बताऊँगी जो कि आपके कोलेस्ट्रॉल लेवल को कम करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाले हैं। Friends, this is dietitian Sudha Maurya from Sudha Diet Clinic. जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, हमारे घर में किचन एक ऐसी जगह है जो हम सभी लोगों की भूख को शांत करती है, हमारे न्यूट्रिशन का ध्यान रखती है और हमारे डाइट का बहुत ध्यान रखती है। घर में किचन ही एक ऐसी जगह है जिसकी वजह से हम जो भी दिखते हैं उसकी जिम्मेदार हमारी किचन है, क्योंकि जब आप अंदर से स्ट्रांग होंगे तभी आपका चेहरा भी ग्लो करेगा और हेयर्स भी स्ट्रांग रहेंगे और ऑल ओवर आपका डेवलपमेंट फिजिकली मेंटली बहुत अच्छा रहेगा। बट काफी बार ऐसी कंडीशन आ जाती है किचन में रखी हुई चीजों को आप समझ नहीं पाते हैं और आपकी लाइफस्टाइल हेल्दी से अनहेल्दी हो जाती है। क्या आप जानते हैं जिस तरीके से आप फार्मेसी जाते हैं बहुत सारी मेडिसिन को लेने के लिए, तो किचन को भी आप फार्मेसी ही कह सकते हैं। तो इसी तरीके से हमारी किचन फार्मेसी में दो ऐसे इंग्रेडिएंट हैं जो कि हमारे कोलेस्ट्रॉल को कम करने में बहुत ज्यादा हेल्प करते हैं। तो उसमें जो पहला इंग्रेडिएंट है वो है फ्लैक्स सीड, मीन्स अलसी के बीज, जो कि हमारे कोलेस्ट्रॉल लेवल को कम करने में बहुत ज्यादा हेल्प करते हैं। अलसी के सीड्स को आप दो तरीके से ले सकते हैं, अलसी वाटर बनाकर ले सकते हैं या अलसी को फाँक कर ले सकते हैं या अलसी का चूरन बना के ले सकते हैं। तो टोटली आप अलसी को तीन तरीके से ले सकते हैं, क्योंकि ये जो अलसी होता है ये हमारे गुड कोलेस्ट्रॉल को इंक्रीज करता है और बैड कोलेस्ट्रॉल को कम करता है, जिससे कि हमारी बॉडी में कोलेस्ट्रॉल का लेवल नॉर्मल रहता है। कोलेस्ट्रॉल को कम करने के साथ में ये हमारे हेयर्स को हेल्दी रखता है, स्किन को हेल्दी रखता है और ग्लोइंग स्किन को देने में बहुत ज्यादा हेल्प करता है।
अलसी के बीज को लेने के कई तरीके हैं। उसमें पहला तरीका है आप अलसी को फाँक कर अच्छे से च्यू कर सकते हैं। दूसरा तरीका है आप अलसी को पीस करके अच्छे से तब भी च्यू करके अच्छे से आप खा सकते हैं। तो इसके लिए आप लोग को सबसे पहले अलसी को तवे पर धीमी आंच पर ड्राई रोस्ट करना होगा और तब तक ड्राई रोस्ट करना है जब तक ये हल्का सा रेड ना हो जाए। रेड होने के बाद आपको इसे अच्छे से पीसना है महीन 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 पीसने के बाद में आपको इसे एक एयर टाइट कंटेनर में रखना है ताकि इसमें बिल्कुल भी एयर ना लगने पाए, वरना वो फ्लैक्सीड जो होते हैं वो ख़राब हो जाते हैं। तो जैसा कि आप लोग देख रहे हैं ये अच्छे से ड्राई रोस्ट हो चुका है। अब हम लोग इसे मिक्सी में ग्राइंड कर लेंगे और ग्राइंड करने के बाद जैसा कि आप लोग देख रहे हैं जिस तरह मैंने इसको पीसा है इसी तरीके से आपको पीस करके आपको इसे एयर टाइट कंटेनर में रखना है और रोज़ इसे अपने अनुसार इसको लेना है। अगर आप लोग कोलेस्ट्रॉल के लिए ले रहे हैं तो आप लोग को इसे च्यू करके अच्छे से लेना है। दूसरा तरीका है, आप लोग को ये पीसा हुआ फ्लैक्स सीड एक ग्लास पानी में एक चम्मच डालना है और डालने के बाद में इसे अच्छे से मिक्सअप करना है ताकि ये जो फ्लैक्सीड है वो पानी में ऊपर तैरता ना रहे, वो अच्छे से मिक्स हो जाए। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं ये वही फ्लैक्सीड है जो कि हम लोगों ने इसको ड्राई रोस्ट करके पीसा था। अब हम लोग एक चम्मच ये जो अलसी का सीड है इसको हम लोग एक गिलास पानी में या एक कप बिग कप पानी में इसको डालेंगे और अच्छे से इसको मैश करेंगे, क्योंकि जैसा कि आप लोग देख रहे हैं ये पानी में ऊपर ही बैठा हुआ है। तो इसको नीचे लाने के लिए हमें इसे अच्छे से मिक्स करना होगा और मिक्स करने के बाद में आपको इसे खाली पेट पीना है या दिन में भी आप कभी पी सकते हैं या शाम के समय, आपकी चॉइस है कि आप इसे कब पीना चाहते हैं, बट इसे आराम से धीरे धीरे सिप बाय सिप करके पीना है। और इस सर्दी के मौसम में आप लोग गुनगुने पानी में भी इसको घोल करके पी सकते हैं, वो आपकी चॉइस है कि आप इसे कैसे पीना चाहते हैं।
दूसरा नंबर आता है दालचीनी का। ये दालचीनी बहुत ज़्यादा फ़ायदा करती है। इसके लिए आप दालचीनी का पानी ले सकते हैं, दालचीनी की चाय ले सकते हैं और दालचीनी के चूर्ण को भी ले सकते हैं।
दालचीनी का पानी बनाने के लिए हमें सबसे पहले ज़रूरत है दालचीनी स्टिक की। इसमें हम पाउडर का यूज़ नहीं करेंगे, आप चाहें तो यूज़ कर सकते हैं, बट इसमें दालचीनी स्टिक्स ज़्यादा फ़ायदा करती हैं। तो इसके लिए हम लोग एक दालचीनी की स्टिक लेंगे। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं इसका सरफेस काफ़ी ज़्यादा रफली है, इसी तरीके के सरफेस का आपको लेना है। आप इसे चाहे तो तोड़कर भी डाल सकते हैं या एक लंबी स्टिक आप इसे ऐसे ही अंदर डाल सकते हैं। तो इसके लिए हम लोग सबसे पहले आधा ग्लास वाली बॉटल लेंगे। बॉटल हमेशा कांच की होनी चाहिए। उसमें सबसे पहले हम लोग पानी को रखेंगे। पानी को रखने के बाद में हम लोग उसमें दालचीनी की स्टिक्स को डालेंगे और इसकी कैप बंद कर देंगे। और हमें ये काम रात में करना और जब मॉर्निंग में उठेंगे तो जैसा कि आप लोग देख रहे हैं इस दालचीनी के पानी का कलर ऐसे ही जगह ये इसलिए हुआ क्योंकि दालचीनी ने अपना सारा अर्क इस पानी में छोड़ दिया। अब हम लोग मॉर्निंग में उठ करके एक बिग कप इस दालचीनी के पानी को लेंगे और इसे पीना नहीं है अभी। इसमें हमें सबसे पहले जो इंक्लूड करना है वो है इसमें इसकी स्पीड को बढ़ाने के लिए वो है लेमन। ये जो लेमन होता है इसमें विटामिन सी होता है जो कि हमारे फैट को कट करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। और ये जो कोलेस्ट्रॉल होता है वो एक वैक्सी मटीरियल होता है जो कि कट करने में काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होता है। इसलिए जब सिनेमन और लेमन साथ में मिल जाते हैं तो आपके कोलेस्ट्रॉल लेवल को कम करना बहुत ही ज़्यादा आसान हो जाता है। तो इसलिए आप लोग को ये जो पानी है आपको पीना और जो उसका दूसरा कप पानी है वो आपको दूसरी बार में पीना है। दालचीनी की चाय बनाना भी बहुत आसान है, बट अगर मैं इस वीडियो में बताऊँ तो ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा लंबी हो जाएगी। तो इसके लिए आप लोग मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर के सिनेमन टी कैसे बनाते हैं इसका जो लिंक है मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है, आप उस पर देख सकते हैं और उसको भी बना करके अपनी डाइट में ज़रूर से शामिल कीजिए।
तो इस तरह से आप दालचीनी को भी तीन तरीके से अपनी डाइट में शामिल कर सकते हैं, जो आपके डाइट को, लाइफस्टाइल को और कोलेस्ट्रॉल को कंट्रोल करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी। क्योंकि अगर आपका कोलेस्ट्रॉल नॉर्मल रहेगा तो आपको हेल्दी रखने से कोई नहीं रोक पाएगा। दालचीनी हमारे कोलेस्ट्रॉल को कम करने के साथ में डायबिटीज को भी कंट्रोल करती है और एक बहुत अच्छा वेट लॉस को अचीव करने का मटीरियल है जो कि हमारे किचन फार्मेसी में अवेलेबल रहता है। तो ये जो दालचीनी है और ये जो फ्लैक्सीड है, आप तीन तीन तरीके से अपनी डाइट में शामिल कर सकते हैं और अपने कोलेस्ट्रॉल लेवल को कम कर सकते हैं। चीनी भी हमारे गुड कोलेस्ट्रॉल को इंक्रीज करती है और बैड कोलेस्ट्रॉल को लो करती है, जिससे कि हमारा जो कोलेस्ट्रॉल लेवल रहता है वो नॉर्मल में रहता है। और कई बार जब हमारा वेट इंक्रीज होता है तो भी हमारा कोलेस्ट्रॉल लेवल इंक्रीज हो जाता है। तो ये जो फ्लैक्स सीड होता है, ये जो सिनेमन स्टिक्स होती है, दोनों ही हमारे वेट को लूज करने में भी बहुत हेल्प करती है। तो जब आपका वेट ही नहीं बढ़ेगा तो आपका कोलेस्ट्रॉल भी नॉर्मल वे में रहेगा और साथ ही में आपको weight loss, hair growth, glowing skin, diabetes control, इन सब चीजों में बहुत ज्यादा ये जो दोनों ही मटेरियल है बहुत हेल्प करते हैं। होप मेरा ये वीडियो आप लोग के लिए काफी ज्यादा यूजफुल रहेगा अपने कोलेस्ट्रॉल को कम करने में और भी बहुत सारी चीजों में ये दोनों मटेरियल बहुत फायदा करते हैं। तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो मेरे इस वीडियो को लाइक करना, फैमिली फ्रेंड्स में शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। सो हेल्दी रहिए, फिट रहिए। Thank you, bye bye.